जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आप सभी का टेस्ट बुक सुपर कोचिंग के डिफेंस प्लेटफॉर्म पर। मेरे प्यारे साथियों, एयरफोर्स फेज वन का रिटन एग्जामिनेशन आप दे चुके हैं, बहुत ही अच्छा आपका एग्जाम गया है। बीस दिन की स्ट्रेटजी, बीस दिन की प्लानिंग ने आपको पार लगाया है। जितने भी बच्चे हैं सभी खुलकर ये बता रहे हैं, बोल रहे हैं कि टेस्ट बुक सुपर कोचिंग का टॉप नॉच क्वालिटी का कंटेंट कैसे उनको रिटर्न क्वालिफाई करवाने वाला है। तो जितने भी मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हैं जो कि कंफर्म है, जिनको पता है कि उनका रिटर्न क्वालिफाई होने वाला है, वो फेज टू की तैयारी में लग जाइए आज ही से, बिल्कुल भी वेट ना करें। पूरी प्रोसेस को जानते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे फेज टू में क्या क्या होता है, किस प्रकार से एडेप्टेबिलिटी टेस्ट में आपको टेस्ट किया जाने वाला है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट दो चरणों में होता है, क्या क्या उसमें आपको करवाया जाएगा, कितना आपको ब्रेक दिया जाएगा, रनिंग कितनी करनी है आपको, पुशअप सिटअप और स्क्वाट्स किस तरीके से लगाने हैं, सब कुछ ब्रीफ तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से इस सेशन में मैं आपको बताऊंगा। जुड़े रहिए मेरे साथ, तो देखिए किस तरीके से हम करने वाले हैं PFT और आपके एडेप्टेबिलिटी टेस्ट की तैयारी, यानी कि पूरा कंप्लीट फेज टू आपको प्रिपेयर करने वाले हैं। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह एक बहुत ही बेहतरीन मोटिवेशनल कोट के साथ करते हैं। देखिए, मां भारती के दो लाल, या मैं बोलूं कि नीली वर्दी में दो लाल आपके प्यारे, यानी कि आपको एयरफोर्स में जाना है, blue uniform, Indian cricket team blue uniform, क्योंकि इस टाइम वर्ल्ड कप में धुआं धुआं कर रखा है लड़कों ने, लगातार चार मैच जीत चुके हैं, आगे बढ़ रहे हैं, सेमीफाइनल के बाद फाइनल और वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में घर लेकर आना है, क्योंकि घर में ही वर्ल्ड कप हो रहा है, नहीं जाने देना है। दो हज़ार ग्यारह को रिपीट कर रहे हैं दो हमारे धुरंधर बल्लेबाज रोहित शर्मा और विराट कोहली। देखिए आपको मोटिवेट करते हुए क्या कह रहे हैं, इनकी मेहनत से, इनकी लगन से आपको क्या सीखना है मेरे प्यारे साथियों। Don't stop when you are tired, stop when you are done, यानी कि जब नहीं रुकना है जब आप थका हुआ महसूस कर रहे हैं, यानी कि लगे रहना है। अगर आप रिटर्न देने के बाद आपको लग रहा है कि आप थक गए, थोड़ा आराम कर ले, नहीं मेरे प्यारे साथियों, यही वो मौका है, अपनी मेहनत को अपनी मेहनत को अपनी कामयाबी में बदलना है। लगे रहिए। Physical fitness test, adaptability test, यानी ये पूरे फेज टू की तैयारी में लग जाइए। अपने दिमाग को, अपनी कम्युनिकेशन स्किल को, अपने कॉन्फिडेंस को इतना शार्प रखिए, इतना एक्टिव एक्टिवेट रखिए अपने आप को कि एग्जाम में जाने के बाद आपको बिल्कुल भी ऐसा ना लगे कुछ नया कर रहे हैं। अपने आप को उसमें ढाल लीजिए। किस तरीके से ढालना मैं आपको बताऊंगा। पहले देख लेते हैं सबसे पहले प्रोसेस, पूरी प्रोसेस कैसे फेज टू कैसे चलता है। शुरुआत जो होती है फेज टू की फिजिकल फिटनेस टेस्ट यानी कि PFT से होते हैं। PFT आपको दो देखने को मिलेंगे, P F T one, P F T two, male female की अलग अलग टाइमिंग है और कैसे कैसे कैटेगराइजेशन है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। अडेप्टेबिलिटी टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, adaptability test one and two same तरीके से, यानी कि यहां भी आपको टेस्ट किया जा रहा है कि आप अडेप्टेबल हैं इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने के लिए, क्या आप अलग अलग टेरेन में काम कर सकते हैं, क्या अलग अलग आप ऑपरेशनल कैपेबिलिटी आपके अंदर है, क्या हर सिचुएशन में आप कैपेबल हैं, क्या लोड झेल पाएंगे आप, क्या उस प्रेशर को झेल पाएंगे, ये आपके साइकोलॉजिकल ट्रेट्स ये टेस्ट किए जाएंगे।
विभिन्न प्रकार के टेस्ट, कम्युनिकेशन टेस्ट हो सकते हैं, वो डिस्कशन भी हो सकता है, एसआरटीज वगैरह भी आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि पहले एसआरटी नहीं देखने को मिला है, लेकिन संभावना पूरी है कि इस बार मिल जाए, ठीक है। पैटर्न जो है कोई फिक्स नहीं है, कुछ भी नया भी चेंज हो सकता है, नोटिफिकेशन के हिसाब से हम चलेंगे। उसके बाद my dear students आपको देखने को मिलेगा मेडिकल टेस्ट, यानी कि मेडिकल आपके अगर मेडिकली फिट है यहाँ से पार कर जाएंगे, then final document verification, और उसके बाद मिलेगी आपको नीली वर्दी। जी हाँ, बात करते हैं, शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम फिजिकल फिटनेस टेस्ट यानी कि PFT की। तो कैंडिडेट को जो PFT देना है my dear, सोलह सौ मीटर की यानी कि वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रेस है। मेल और फीमेल की टाइमिंग अलग अलग है। मेरे प्यारे साथियों, मैंने इसके ऊपर एक पहले भी वीडियो करी थी लास्ट सीजन के लिए भी, जिसमें आपको मैंने बताया था कि ये मिलने वाली सबसे मैक्सिमम टाइमिंग है। जहां मैं बात करूं सोलह सौ मीटर, ग्यारहवीं बारहवीं के बाद कोई भी एग्जाम अगर हो रहा है तो उसमें सोलह सौ मीटर के लिए सबसे अधिकतम टाइम आपको मिल रहा है, यानी कि सात मिनट मोर देन इनफ होती है। एक महीने की प्रैक्टिस भी करोगे ना, पढ़ने वाला बच्चा भी सात मिनट में सोलह सौ मीटर ले आएगा, बस रेगुलर उसको रहना है, ठीक है। फीमेल की बात करूं तो आठ मिनट मोर देन इनफ है, लड़कियां आराम से आठ मिनट में कवर कर सकती हैं अगर वो डेढ़ से दो महीने की तैयारी करें। रेगुलर आपको रनिंग करनी है, और याद रखें रनिंग आपको केवल सोलह सौ की नहीं करनी है, रेगुलर आपको दो तीन चार किलोमीटर भागना है, हफ्ते में दो दिन ब्रेक लेना है और एक दिन आपको टाइमिंग टेस्ट करनी है। सारी चीजें बताऊंगा आगे भी कि PFT के लिए अपने आप को कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे तराशना है, सब बताऊंगा। PFT वन के बाद my dear बारी आती है PFT टू। देखो रेस खत्म हुई, अब रेस खत्म होने के तुरंत बाद टेस्ट नहीं है, थोड़ा सा आपको ब्रेक दिया जा रहा है। कितना ब्रेक दिया जा रहा है? दस मिनट का आपको रिकूपरेशन टाइम, यानी कि थोड़ा सा सस्ताने सांस लेने का समय दिया जा रहा है। याद रखना पेट भरकर पानी कभी भी नहीं पीना होता है PFT वन के बाद। हल्का सा यानी कि प्रैक्टिस ही ऐसी करनी है कि सोलह सौ मीटर के बाद थोड़ा बहुत पानी पिया, दो चार घूंट और फिर लग गए, क्योंकि आगे आने वाली चीजें इतनी मुश्किल नहीं है, रेगुलर प्रैक्टिस से वो हो जाएंगी। बता देता हूं क्या क्या है मेल और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए डिफिकल्टी लेवल अलग अलग है, यानी कि अलग अलग उनको टास्क करने किस तरीके से करने। अगर मैं मेल कैंडिडेट की बात करूं तो उनको करने हैं दस पुशअप करने एक मिनट के अंदर, जो कि वो दस मिनट के ब्रेक के बाद हो रहे हैं पुशअप्स, ठीक है। दस पुशअप एक मिनट में, और ये दस मिनट के ब्रेक के बाद हो रहे हैं, याद रहे, ठीक है। एक मिनट के अंदर दस पुशअप। अब कह रहे हैं सर मैं तो एक मिनट में चालीस कर लूंगा, पचास कर लूंगा, टेक्निक अभी बताऊंगा थोड़ी देर में, बने रहना वीडियो में एंड तक, ठीक है। दस सिटअप करने उसके बाद अब आपको ब्रेक कितना मिल रहा है my dear? पहला टास्क जो हुआ ये PFT टू का पहला टास्क, उसके बाद आपको मिली है दो मिनट। दो मिनट के बाद आपको करने दस सिटअप। सिटअप क्या होते हैं? ये चिनअप नहीं है my dear, याद रखना। सिटअप सिटअप एक अलग चीज होती है, बता दूंगा, बड़ा ही सिंपल है, बहुत ईजी है, वीडियो में बने रहोगे तो बताऊंगा। एक मिनट के अंदर दस सिटअप करने हैं आपको, ठीक है। दो मिनट के ब्रेक के बाद नेक्स्ट टास्क, यानी कि सोलह सौ मीटर, दस मिनट का ब्रेक, पुशअप, उसके बाद दो मिनट का ब्रेक, सिटअप। अब बारी आ गई स्क्वाट की, यानी कि जो दंड बैठक आप लगाते हैं, बैठक जो आप लगाते हैं, बैठक का स्टाइल भी अलग है, देख लेते हैं, बताते हैं। एयरफोर्स स्टाइल बैठक, बीस स्क्वाट लगाने हैं आपको एक मिनट के अंदर। सर बहुत ईजी है, बीस स्क्वाट मैं तो लगा लूंगा बेटे, अभी टेक्निक बताऊंगा तो पता लग जाएगा। एक मिनट में बीस स्क्वाट मिलेगी, दो मिनट, यानी कि दस मिनट का ब्रेक वहां पर, दस मिनट का ब्रेक यहां पर, और दो मिनट का ब्रेक अब यहां पर आया, यानी कि बीस स्क्वाट के लिए, ठीक है। मेल कैंडिडेट को इस तरीके से करना है। फीमेल कैंडिडेट को कैसे, थोड़ा सा ज्यादा ब्रेक नहीं है, जितना फीमेल को रिक्वायर्ड होता है उतना है, यानी कि आपको भी मिलती है दस मिनट सोलह सौ मीटर के बाद दस सिटअप करने हैं आपको, ठीक है। आपके पास पुशअप की यहां पर वेरिएशन नहीं, आपको पुशअप नहीं करने, don't worry. एक मिनट या तीस सेकंड में मैक्सिमम टाइम पीरियड है एक मिनट एंड तीस सेकंड, यानी कि डेढ़ मिनट के अंदर आपको करने दस सिटअप्स, ठीक है। अब आपको दी जाती है दो मिनट का ब्रेक, उसके बाद आपको लगाने पंद्रह स्क्वाट एक मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर पंद्रह स्क्वाट। अब सर आप ये पूछेंगे कि सर ये टेक्निक कैसे, किस तरीके से हमें लगाना, तो my dear student मैं आपको सीधा लेके चलता हूं ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहां मैं आपको बता देता हूं। डेमो वीडियोस हमारे पास यहां पर अवेलेबल है, आप भी देख सकते हैं। नहीं इतना टाइम है तो इस वीडियो में बने रहे, सारा कंप्लीटली मैं बता दूंगा कैसे पुशअप, सिटअप और स्क्वाट लगाने। सबसे पहले बारी करते हैं पुशअप की। पुशअप से शुरुआत करते हैं, किस तरीके से आपको पुशअप लगाना है, पुशअप की शुरुआत कैसे होती है my dear. Position आपकी जो कैसे बनी, यानी कि आप स्टैंडिंग पोजीशन में मस्त खड़े, आराम से खड़े, यही आपको प्रैक्टिस कर कर लेकर जाना है, ठीक है। आपको my dear instruction दी जाएगी, आपको बोला जाएगा कि आपको पुशअप स्टार्ट करने है। My dear आप बने जल्दी से पहुंच जाएंगे इस प्लैंक वाली पोजीशन में। आपको ऐसे अपने हाथ शोल्डर विड्थ में आपको हाथ रखने हैं और पैर भी आपको उतने ही खुले रखने हैं, पैर बंद भी रख सकते हैं, वहां के इंस्ट्रक्शन को ध्यान में रखना। अगर वो आपको बोलेंगे पैर खोलने तो पैर खोल भी सकते हो, बंद भी रख सकते हो, लेकिन कंधे पैरेलल रूप में होंगे, यानी कि कंधों के बराबर हाथ आपको रखने। आप नीचे जाएंगे, then they will say stop, one down. जब तक वो my dear up नहीं बोलेंगे जब तक आपका काउंट नहीं होगा, बात समझ में। Then they will say up, तो my dear आप जैसे ही अप आएंगे तो आपका एक पुशअप काउंट होगा, यानी कि उनके इंस्ट्रक्शन पर आपको पुशअप करना है। ऐसा नहीं कि लगाए रखे हाथ और ये लो सर मैंने मार दिए पचास, मैं बन गया शक्तिमान, ऐसा नहीं करना। जो इंस्ट्रक्शन है, when they say down तो down, when they say up तो अप, ठीक है, बात समझ में आ रही है। एक मिनट के अंदर दस पुशअप कैसे लगा रहे, डाउन अप, वो दिखाया था स्टैंडर्ड और ये दिखाया अप। Then बोलेंगे डाउन, होल्ड, होल्ड कराएंगे, होल्ड वो लंबा भी करा सकते हैं, आपको टेस्ट भी कर सकते हैं। अप तो अप, डाउन, उसके बाद अप। बात समझ में आ रही है? यही थे my dear technique. इस टेक्निक को आपको फॉलो करना है और ये है आपका पुशअप, स्टैंडर्ड पुशअप आपको बता दिए। Then my dear बारी आती है सिटअप। ये सिटअप होता क्या है, सिटअप एक्चुअली में क्या है, देखिए बहुत से लोग इसको ना जो क्या करते हैं ये क्रंचेस मान लेते हैं। क्रंचेस ये नहीं होता। दस सिटअप लगाने एक मिनट के अंदर मेल्स को और फीमेल्स को भी डेढ़ मिनट के अंदर। देखिए किस तरीके से लगाने, यानी कि पैरों को बिल्कुल सीधा रखना, घुटने मुड़े नहीं होने चाहिए और पीछे लेट जाना है, यानी कि हाथ पैर सीधे बिल्कुल सीधे लेटे हुए, हाथों को पीछे लेकर जाना है, यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल आपके हाथों और पैरों के बीच में होना चाहिए इस तरीके से। उसके बाद आप आगे की तरफ झुकेंगे और अपनी टोज को टच करेंगे, कमर बिल्कुल सीधी रहेगी, घुटने नहीं मुड़ेंगे, कमर कोहनी घुटने बिल्कुल सीधे, यानी कि देखिए आप यहां पर टच कर रहे हैं, ये काउंट हो गया आपका एक। वापस जब आप पीछे जाएंगे जब एक काउंट हो गया, याद रखना टच करने के, टो टच करने के बाद सीधा होना है, ठीक है, बात समझ में आ रही। Then गए, उसके बाद वापस आ रहे। इंस्ट्रक्शन का ध्यान रखना, अगर वो बोलेंगे स्लोली यानी कि आपको होल्ड करवाएंगे तो होल्ड करना। देखिए कमर बिल्कुल सीधी है, घुटने बिल्कुल सीधे हैं और कोहनी बिल्कुल सीधी है, इस चीज का याद रखना है। जहां भी आपने कुछ गड़बड़ करी my dear, marks कटने की संभावना है, यानी कि आपके काउंट कम हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको ये सिटअप्स लगाने हैं, लड़की और लड़कियों को दोनों को ये सिटअप्स लगाने याद रखना, ठीक है। शुरुआत हो रही। उसके बाद बारी आती है मोस्ट इंपोर्टेंट my dear जो हमारी है अब बारी आती है कि स्क्वाट क्या है, यानी कि बैठक कैसे लगानी है, ठीक है। देखिए बैठक कैसे लगानी है, यानी कि पहले आपको रखना है स्ट्रेट खड़े रहना है। याद रखना अपने जो है प्रैक्टिस इस तरीके से करनी है, लोअर टी शर्ट में ऐसे टक इन करके प्रैक्टिस करनी है ताकि वहां पर आपको दिक्कत ना हो कि टी शर्ट बाहर निकाल के प्रैक्टिस ही मत करना, ठीक है। हाथ बिल्कुल सीधे रहेंगे, ठीक है। और जब आप नीचे जाएंगे तो याद रखना ये जो घुटने हैं ये घुटने पंजों से आगे नहीं जाने चाहिए, वरना वो काउंट नहीं होगा। सही पोजीशन ये देखिए, हाफ स्क्वाट मान लेते हैं, ये नब्बे डिग्री, ये सीधा है, ये नब्बे डिग्री बना हुआ है और ये घुटने जो है पंजों से आगे नहीं जा रहे। This is the method to to perform a proper squat. एक प्रॉपर स्क्वाट इस तरीके से लगती है। हाथ बिल्कुल सीधे, देखिए जब भी आप डाउन जाएंगे हाथ बिल्कुल सीधे, डाउन जाएंगे इस तरीके से नब्बे डिग्री एंगल बनेगा। यही आपको प्रैक्टिस कर कर जानी है, ठीक है। नंबर्स का ध्यान रखना किस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है। अगर आप my dear इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको क्वालिफाई करने से कोई भी नहीं रोक सकता। मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आपको यहां पर फेज वन में पीएफ, उसके बाद फेज टू में P F T one, P F T two आपने देख लिया, ठीक है, किस तरीके से डिटेल्स मैंने आपको सारी बता दी। Then उसके बाद बारी आती है मेरे प्यारे साथियों अडेप्टेबिलिटी टेस्ट। सर ये अडेप्टेबिलिटी टेस्ट है क्या, हम कैसे इसके लिए प्रिपेयर करें, हम क्या करें? देखिए आपको मेरे प्यारे साथी अपनी इंट्रोडक्शन याद होनी चाहिए, अपनी इंट्रोडक्शन बोलनी, यानी कि अपने आप को इंट्रोड्यूस करना आना चाहिए। वो कैसे आएगा प्यारे साथी? अगर आप अपने आप को हिंदी में इंट्रोड्यूस नहीं कर पा रहे तो वहां पर अंग्रेजी में भी नहीं कर पाएंगे। आपको कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा, आपको पब्लिक स्पीकिंग की तैयारी करनी पड़ेगी, आपको आपको अपनी वोकेबुलरी पे काम करना पड़ेगा कि अपने आप को इंट्रोड्यूस कैसे करना है। ये सब चीजें मैं एक अलग वीडियो में कवर करूंगा। अभी मैं बता देता हूं कि एक्चुअली एडेप्टेबिलिटी टेस्ट है क्या। एडेप्टेबिलिटी टेस्ट दो में डिवाइडेड है, वन एंड टू। पहले एडेप्टेबिलिटी टेस्ट को कौन दे पा रहा है? जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट को पास कर रहा है, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट को वही दे पाएगा, यानी कि जो टेस्ट पास करेगा फिजिकल फिटनेस तो वही दे पाएगा। अगली बात my dear, ये आपकी असेसमेंट करता है suitability of the candidate for employment in the Indian Air Force, यानी कि आप कितने सूटेबल है भारतीय वायुसेना को ज्वाइन करने के लिए। क्योंकि अलग अलग, मैंने बोला ना, अलग अलग टेरेन पर, ज्योग्राफिकल टेरेन पर आपको कारगिल में भी सर्विस करनी पड़ सकती है, आपको मणिपुर में भी जाना पड़ सकता है, आपको साउथ इंडिया में भी जाना पड़ सकता है, आपको अंडमान में भी जाना पड़ सकता है, आपको किसी टापू पे भी जाना पड़ सकता है। बात समझ में आ रही है? हर जगह पर आपको वेदर कंडीशन, ऑपरेशन, एडेप्टेबिलिटी आपकी होनी चाहिए। वो कुछ क्वेश्चन से पता लग जाता है, आपके इंटेलेक्चुअल ट्रेट से पता लग जाता है, आपके बोलने, आपके चीजों को समझने के तरीके से आपको पता लग जाता है, ठीक है। पीएफटी वन में, यानी कि सॉरी एडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन में ये आपका टेस्ट किया जाएगा। Then adaptability test to में यहाँ पर जो पहला टेस्ट पास करेंगे वही दूसरा दे पाएंगे। यहाँ पर चेक किया जा रहा है कि my dear selected candidate who adapt the environment Indian Air Force able to adjust the military way, यानी कि मिलिट्री वे ऑफ लाइफ। यहाँ पर कम्युनिकेशन आपकी टेस्ट होगी। ऊपर वाले में संभावना है आपको दिया जाए सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट, दूसरे वाले में आपको दिया जाएगा कि किस तरीके से आप एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अपने सहभागियों के साथ डिस्कस कर कर निकाल सकते हैं, यानी कि ग्रुप डिस्कशन और एस आर टी दोनों ही मिल सकते हैं। याद रखना मेरी बात, ये अगर कोई भी व्यक्ति ये कह रहा है ना कि एस आर टी को नेग्लेक्ट कर दे, नहीं my dear, neglect करके नहीं चलना है, क्योंकि नोटिफिकेशन में ऐसा नहीं कहा गया है कि एस आर टी नहीं होगा और ना ही ये बोला गया कि होगा। बात समझ में आ रही मेरी? लास्ट टाइम एस आर टी नहीं देखने को मिला था, इस टाइम मिल सकता है, एम सी क्यूज मिल सकते हैं। सुनने में आया है कि टिक मार्क वाले आपको एस आर टी मिल सकते हैं, लिखना नहीं होता। यूजुअली एस एस बी में ऐसा होता है, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट आपको लिखना होता है, you have to write down the solution of the situation given. लेकिन यहां पर क्या होगा, आपको सिर्फ एम सी क्यूज मार्क करने होते हैं। यहां पर आपको अपने आप को एक्सप्रेस करना होता है, ग्रुप डिस्कशन में अपने आप को इंट्रोड्यूस करना होता है, अपने आप को इंट्रोडक्शन करना। याद रखें यहाँ पर पर्सनल इंटरव्यूज नहीं, बात समझ में आ रही, पर्सनल इंटरव्यू नहीं है। एडेप्टेबिलिटी टेस्ट दो है। इस तरीके से आप इन दोनों चीजों को देख सकते हैं। अदर देन this मेरे प्यारे साथियों, फेज टू की पूरी तैयारी किस तरीके से करनी है, शुरुआत कैसे करनी है, how to start up, how to how to improve your communication skill, आपको कैसे अपनी अंग्रेजी को सुधारना है, अपनी पर्सनैलिटी को निखारना है। एक्चुअली आप जैसे अपने जीवन में हैं, एक्चुअल वे में आपको सामान्य बर्ताव के साथ आप कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं कि जी हां मान्यवर, मैं ऐसा व्यक्ति हूं, मैं कॉन्फिडेंट व्यक्ति हूं, मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता हूं, मुझे कोई सिचुएशन दी जाए तो मैं उसका समाधान सरल तरीके से दे सकता हूं या समझ सकता हूं, किसी भी जटिल अवस्था में अपने आप को काम कंपोज रखकर अपने दिए गए टास्क को कंप्लीट कर सकता हूं। तो ये आपको कैसे दिखाना पड़ेगा, आपको कुछ तौर तरीके मैं सिखाऊंगा, मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप तैयारी शुरू करें और आगे की ओर जाएं। आप बिल्कुल भी समस्या अपने दिमाग से निकाल देना कि आपके साथ कोई नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको बताया जाएगा फेज टू कैसे प्रिपेयर करना है with experience of more than nine S S Bs my dear. मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक पर्सनैलिटी, अपनी पर्सनैलिटी को कैसे आप एक्सप्रेस कर सकते हैं थ्रू राइटिंग, थ्रू स्पीकिंग और थ्रू नॉन वर्बल जेस्चर्स, यानी कि बिना कुछ बोले बिना कुछ कहे अपने हाव भाव से आप कैसे अपना कॉन्फिडेंस दिखा सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, इसके अलावा आपको कोई भी समस्या है, कोई भी डाउट है, ये टेलीग्राम चैनल मेरा है, यहाँ पर आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं, मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। मेरी द्वारा ली जाने वाली जितनी भी यूट्यूब पर क्लासेस है, सबके लिंक, सबकी पी डी एफ यहाँ पर अवेलेबल है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट लगता है, ये सेशन, इस सेशन रिगार्डिंग कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, आराम से जाइए कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी लिखिए, यानी कि अपना डाउट लिखिए, अपनी समस्या लिखिए, हमारी टीम उसका समाधान यानी कि आपके सवाल का जवाब देने के लिए तत्पर रहती है, हमेशा तैयार रहते हैं और आपको विद इन टू और थ्री आवर्स आपको आंसर मिल जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, आज के सेशन में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी प्रकार के इंफॉर्मेटिव, ऊर्जावान और कॉन्फिडेंस से लबो लबरेज भरे हुए सेशन के साथ, क्योंकि हमें करवाना है आपको फेज टू क्लियर, because हम कोचिंग नहीं सुपर कोचिंग है, टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग हमेशा आपके साथ। मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि छात्रों की समस्या का एकमात्र समाधान सुपर कोचिंग लड़ाकू विमान। जय हिंद, जय भारत।